नमस्कार दोस्तों मेरे पास ये Sun Direct का बॉक्स है जो कि 7-8 साल से बंद पड़ा हुआ है, क्योंकि नॉर्थ इंडिया में Sun Direct की जो सर्विसेज हैं वो लगभग समाप्त हो चुकी थी और पैक भी अच्छे नहीं थे। अब Sun Direct की नॉर्थ इंडिया में फिर से वापसी हुई है और पैक और प्राइसेज काफ़ी अच्छे हैं। तो मैंने ये बॉक्स उठाया है, देखता हूँ ये स्टार्ट होता है कि नहीं। तो जब मैं इसको डिश एंटीना से जोड़ता हूँ और इसको ऑन करता हूँ तो ऑन होने के बाद जो हमारा एरर आता है, ऑन होने के बाद Sun Direct का लोगो आता है इसमें। और अगर इसके मैं चैनल चेंज करने की कोशिश करता हूँ तो no channel installed please scan first आता है। तो चलिए अब मैं इसकी स्कैन करके देखता हूँ। मेनू का बटन प्रेस करते हैं और ऑटो स्कैन या ऑटो स्कैन पे जाते हैं। यहाँ पे जो इसका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है 4x0 रहेगा। स्कैन पे करके स्कैन कर देते हैं। तो स्कैन करने के बाद भी देखिए हमारी नथिंग टू अपडेट आ जाता है इसमें। अगर हम फिर से मैनुअल स्कैन पे जाते हैं तो इसमें प्रॉब्लम पता है क्या है, ये काफ़ी टाइम से बॉक्स बंद पड़ा था तो ये अपडेट नहीं हो पाया। तो उसके बाद से Sun Direct की सैटेलाइट चेंज हो चुकी है और जो इसकी ये होम फ्रीक्वेंसी अभी यहाँ 11030 वर्टिकल 27500 दिखा रहा है, ये भी चेंज हो चुकी है। तो यहाँ पे जो नई फ्रीक्वेंसी है 12316 हॉरिजेंटल और सिंबल रेट 30,000 आ चुका है। तो हमें ये चेंज करना पड़ेगा अगर हम इस बॉक्स को यूज में लेना चाहते हैं तो। दोस्तों ये होम ट्रांसपोंडर फ्रीक्वेंसी कैसे चेंज होगी, आज की वीडियो में हम इसी पर बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे होम फ्रीक्वेंसी पे जाके अगर हम यहाँ से की प्रेस करते हैं तो यहाँ पे हम कोई चेंज नहीं कर पाते हैं। तो होम ट्रांसपोंडर फ्रीक्वेंसी 12316 करने के लिए हमें इसमें एक Secret Code की ज़रूरत पड़ेगी। तो उसके लिए हम मेनू की प्रेस करेंगे और इसको हमने राइट में करते हुए जाना है फैक्ट्री रीसेट पर। तो यहाँ फैक्ट्री रीसेट पर आने के बाद हमें यहाँ पर ओके नहीं करना है, हम यहाँ पे एक जल्दी से कोड डाल देंगे 7799 7799। तो 7799 टाइप करते ही रिमोट के साथ, दबाते ही रिमोट के साथ हमारे सामने ये मेनू आएगा। तो ये मेनू आपने इसमें कुछ नहीं करना, सिंपली आप मेनू की प्रेस करेंगे और वापस आ जाएंगे।
और एक बार फिर से मेनू की दबा देंगे और हम यहाँ पे मैनुअल स्कैन में आ जाएंगे। तो मैनुअल स्कैन में आने के बाद यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड जो रहता है ये वाला हमारा 4x0 है, तो 4x0 मैंने डाल दिया। तो अब हम यहाँ पे जाते हैं फ्रीक्वेंसी पे। तो जो Sun Direct की अब होम फ्रीक्वेंसी है वो हम डाल देंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपको मैं एक बात और बता दूँ, ये Sun Direct के लिए यूज़ तो हो ही जाएगा। अगर हम इसमें अभी सॉफ्टवेयर करने से पहले फ्री टू एयर चैनल्स देखना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। फ्री टू एयर वाली हमारी फ्रिक्वेंसी है 11090 वर्टिकल और सिंबल रेट है 29,500। तो देखिए यहाँ पे हमारा नीचे सिग्नल आ गया है। तो यहाँ पे हम इसको ओके प्रेस करके स्कैन कर देंगे। तो चलिए देखते हैं हम क्या इसमें फ्री टू एयर चैनल जो DD free dish के हैं वो देख पाते हैं, क्योंकि Sun Direct और DD free dish है जो उसकी हमारी जो सैटेलाइट है सेम है। तो अभी हमारा ये चैनल स्टार्ट हुए हैं, तो इसने कुछ चैनल सर्च करके दिखाए हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं पहले ये चैनल हम देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं।
कार्यक्रम किस कड़ी में
तो देखिए दोस्तों फ्री टू एयर चैनल्स तो हम इसमें देख पा रहे हैं। तो मैंने इसमें फ्री टू एयर चैनल्स तो नहीं देखने हैं, मुझे इसमें Sun Direct के लिए पे चैनल्स देखने हैं। तो चलिए मैं अब फिर से मेनू में जाता हूँ, मैनुअल स्कैन करते हैं। यहाँ पे हम 4x0 डाल देते हैं। तो अब जो हम हमारी Sun Direct की होम फ्रीक्वेंसी है ना, अब वो डालेंगे इसमें 12316, 12316। यहाँ पे जो पोलरिटी है इसकी हॉरिजॉन्टल रहेगी, सिंबल रेट है इसका 30,000। तो यहाँ हमने 30,000 सिंबल रेट कर दिया। तो यहाँ पे हमारे इस होम फ्रीक्वेंसी पे अब इसने सिग्नल दिखा दिए। तो ओके करके अब हम इसको चैनल सर्च कर देंगे। तो देखिए अब ये Sun Direct के लिए चैनल सर्च करेगा। तो यहाँ पे सेव चेंजेस कर देते हैं, यस कर दिया मैंने।
तो चलिए अब एग्ज़िट की प्रेस करके हम वापस चले जाते हैं। स्मार्ट कार्ड फेलर इसमें इसलिए दिखा रहा है क्योंकि मैंने इसमें वीसी कार्ड है जो दूसरे बॉक्स का डाल रखा है, इसका मुझे वीसी कार्ड ही नहीं मिला। तो दोस्तों अब अगर आपका वीसी कार्ड और एसटीबी सही है तो आप इसमें रिचार्ज करके सभी चैनल्स देख सकते हैं। तो एक बात और, अब यहाँ पे अगर हम इसको फैक्ट्री रीसेट करते हैं या OTA कर लेते हैं ना, OTA पे तो ये जा नहीं रहा, रीस्टार्ट फैक्ट्री रीसेट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने रीसेट फैक्ट्री कर दिया, इसको फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट कर दिया है। तो यहाँ पे अब आपका बॉक्स रीस्टार्ट होगा। तो फ़िलहाल इसमें हमारा वही मैनुअल फैक्ट्री रीसेट करने के बाद भी हमारी फ्रिक्वेंसी चेंज मांग रहा है। तो इसमें हम रिचार्ज करने के बाद सभी पेड चैनल देख सकते हैं और अगर फ्री टू एयर चैनल देखना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस यही था कि Sun Direct के जो पुराने बॉक्स पड़े हैं, जो सिल्वर कलर का बॉक्स है होम कास्ट कंपनी का, तो इसका हम होम TP कैसे चेंज करेंगे। ठीक है दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Bye bye friends.